नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं mukhyamantri kanya utthan yojana की राशि को लेकर के। तो अगर आप भी इंतज़ार कर रही हैं कि kanya utthan yojana की राशि कब तक के मिलेगी, तो इसको लेकर के हम जो है आज ये वीडियो बना रहे हैं। बहुत सारी छात्राओं को ये भी कमेंट था कि भैया जो आप NSP scholarship के बारे में बता रहे हो, अगर वो हम लेते हैं तो क्या mukhyamantri kanya utthan yojana की राशि पे किसी भी प्रकार का फ़र्क पड़ेगा क्या, जो 50,000 हमें मिलने वाला है। तो आपको मैं साफ-साफ बता देना चाहता हूँ कि NSP scholarship आपको तब मिलता है जब आप करंट सेशन में पढ़ाई कर रही होती है या पढ़ाई कोई लड़के अगर कर रहे होते हैं तो, यानी कि आपने अगर अपना एडमिशन इस साल पीजी में लिया है सेंट्रल यूनिवर्सिटी में या किसी अन्य कॉलेज में लिया है और आपका सेशन 2024 से 25 है, तो ही आपको जो है एनएसपी के लिए जो है मान्यता मिलेगी और आप जो है एनएसपी के लिए एलिजिबल होंगे। ठीक है, अगर इससे पीछे के सेशन में आपने एडमिशन लिया है तो देखिए, अगर सेशन आपका लेट चल रहा है विश्वविद्यालय का, तो ये गलती विश्वविद्यालय की है और इसका खामियाजा आपको भुगतना पड़ सकता है, यानी कि आप एलिजिबल फिर नहीं हो पाएंगे, क्योंकि वहाँ पे एनएसपी पे क्लियरली लिखा हुआ है कि जो छात्र एवं छात्राएं करंट सेशन में एडमिशन लेंगे उन्हीं को एनएसपी का जो है लाभ दिया जाएगा। और पीजी के लिए जो है आपको प्रति 10 माह तक जो है दस हज़ार पंद्रह हज़ार रुपये तक जो है दिए जाते हैं। बाकी जो है कमीशन तय करती है कि कितना कितना पैसा जो है आपको मिलेगा, मेरिट लिस्ट वगैरह उसका अलग से बनता है। लेकिन ये जो mukhyamantri kanya utthan yojana की जो राशि है ये केवल बिहार की छात्राओं को मिलता है स्नातक उत्तीर्ण होने पे, जो कि प्रथम आती हैं और द्वितीय आती हैं, यानी फर्स्ट क्लास और सेकंड क्लास जो आती हैं उनको 50,000 की राशि दी जाती है। B A, B S C, B com तीनों ही संकाय से जो है अगर छात्राएँ होंगी, पास करी होंगी, तो उनको जो है इस योजना का लाभ मिलेगा। बशर्ते एक और जो है इसमें नियम एडिट किया गया है कि अगर छात्रा का कोर्स जो है सेल्फ फिनेंसिंग कोर्स के तौर पे चल रहा होगा तो 50,000 की राशि नहीं दी जाएगी, जो कि बिहार विश्वविद्यालय और बिहार के जितने भी अन्य विश्वविद्यालय है उसमें अगर कोई भी सेल्फ फिनेंसिंग के तौर पे कोर्स चल रहा होगा किसी भी कॉलेज में, तो उन छात्राओं को इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा, इस योजना से वो वंचित हो जाएंगी, क्योंकि मान्यता जो है इसको नहीं दिया गया है। अ, अभी तक अगर हम बात करें तो डिग्री वगैरह आपको मिल जाता है, लेकिन इस कोर्स को जो है अभी भी कहीं ना कहीं स्कॉलरशिप के श्रेणी से बाहर रखा गया है। तो बहुत सारे ऐसे कॉलेज, अगर हम बिहार यूनिवर्सिटी की बात करें तो एम डी डी एम कॉलेज हो गया जिसमें कि बी कॉम की पढ़ाई सेल्फ फिनेंसिंग पे होती है, और उसके बाद एल एस कॉलेज है जिसमें कि बी कॉम की पढ़ाई जो सेल्फ फिनेंसिंग पे होती है, और आर एन कॉलेज है जहाँ पर कि ज्योग्राफी और बी कॉम की जो पढ़ाई होती है, जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उसमें, वो सभी सेल्फ फिनेंसिंग के तौर पे होते हैं, जिसकी वजह से अगर कोई छात्राएं अभी एडमिशन भी लेंगी तो उनको ये वाला लाभ नहीं मिल पाएगा। तो बाकी आप लोग जो है जान ही रहे हैं इसका नियम क्या है। तो ये जो अभी स्नातक वाला जो मिलने वाला था 50,000, ये कब तक मिलेगा, लगातार जो आप लोग का सवाल आ रहा है, तो आपको मैं बता देना चाहता हूँ कि इसके ऊपर अभी तक की कोई रिपोर्ट नहीं दिया गया है। अगर मैं बात करूँ तो 2021 में ये जो है लागू हुआ था कि जितनी भी छात्राएं स्नातक उत्तीर्ण करेंगे उन सभी को 50,000 की राशि जो है बिहार सरकार के तरफ से दी जाएगी, और इसके लिए हर वर्ष कोई ना कोई घोषणा होती थी। इस वर्ष जो है बिहार के बजट में कहीं ना कहीं mukhyamantri kanya utthan yojana की राशि के बारे में कोई भी जिक्र नहीं किया गया, सिर्फ बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड के बारे में जिक्र किया गया। तो बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड एक अलग योजना है जिसमें कि आपको आगामी पढ़ाई के लिए जो है चार लाख तक का लोन दिया जाता है, वो स्कॉलरशिप नहीं होता है। बहुत सारी छात्राएं बोल रही थी कि भैया क्या वो योजना भी हमें मिल जाएगा? तो नहीं नहीं, उस योजना का लाभ जो है एक अलग तरीके से मिलता है और उसका लाभ मिलता है तो उस पैसे को आपको वापस भी करना होता है। लेकिन ये जो पचास हज़ार गवर्नमेंट आपको देगी इसको आपको वापस नहीं करना है। आपको जहाँ मन है वहाँ खर्च करिए, पढ़ाई के लिए खर्च करना है पढ़ाई के लिए खर्च करिए, मोबाइल लैपटॉप कुछ भी खरीदना है आप उसके लिए खर्च कर सकती हैं। और ये पचास हज़ार जो है आपके बैंक खाते में सीधे दिए जाते हैं, इसमें किसी भी प्रकार का अन्य जो है डिटेल्स नहीं मांगा जाता है। अगर मैं बताऊं आपको तो इसमें जो है 2018 से 21 सेशन की तकरीबन एक लाख जो है छात्राओं को लाभ मिला है। बिहार विश्वविद्यालय और साथ ही अन्य विश्वविद्यालय की जो छात्राएं थी उनको मिला है लाभ, पचास हज़ार उनके अकाउंट में गया है। इसके बाद अगर हम बात करें तो 2019 से 22 सेशन की छात्राओं को भी लाभ मिला है। सिर्फ बिहार यूनिवर्सिटी की छात्राओं को छोड़ करके अगर हम अन्य विश्वविद्यालय की बात करें लाइक पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी, पटना यूनिवर्सिटी, इन सभी की छात्राओं के BANK Account में भी पचास हज़ार की राशि क्रेडिट की गई है। इसके बाद अगर हम बात करें तो 2020 से 23 सेशन की जो भी छात्राएं उत्तीर्ण हुई हुई होंगी उनका अभी नाम ऐड नहीं किया गया पोर्टल के ऊपर। इसके लिए अलग से जो नोटिस जारी किया जाएगा उसके बाद जो है आप लोगों को बोला जाएगा कि वहाँ पे जा कर के अपना आवेदन करना है। इसके लिए नोटिस जो है जल्द ही जारी किया जाएगा। मैं आपको पिछले महीने से ही ये कह रहा हूँ, जुलाई अब आ चुका है। हालांकि शिक्षा विभाग की ओर से किसी भी प्रकार की पुष्टि नहीं की गई है कि कब से पोर्टल को ओपन किया जाएगा, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि NSP scholarship जो है अप्लाई होना फुल्ली शुरू हो जाएगा तो आप लोग का भी इसके ऊपर नोटिस कोई ना कोई आएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं NSP scholarship को देखते हुए जो है बिहार सरकार का भी जो योजना चलता है वो भी जो है साथ ही साथ उसके कदम से कदम मिला करके चलता है। ठीक है, तो आप लोग को थोड़ा सा और प्रतीक्षा तो करना पड़ेगा। अगर हम बात करें पेमेंट की, जिनका भी subject for availability of fund दिख रहा है तो उनका कब तक के अकाउंट में पैसा आएगा, तो मैं आपको बता दूं कि जो भी 2018 से 21 सेशन से पहले की छात्राएं थी उनको पच्चीस हज़ार की राशि मिलती रही है। उन सभी का अमाउंट जो है धीरे धीरे करके क्रेडिट होना शुरू हो गया है। तो जैसे ही शिक्षा विभाग के फंड में जो है पैसा आता है तो आप लोग को एलोकेट कर दिया जाता है, अगर आपका सारा डॉक्यूमेंट सही पाया जाता है तो। ठीक है, तो आप लोग जो है अपने डॉक्यूमेंट से दुरुस्त होंगे, मैंने आपको पहले भी बोला था। और बहुत सारी छात्राएं पूछ रही कि भैया मेरा बैंक सीडिंग नहीं हो रखा है, तो बैंक सीडिंग करवाइए जा करके अपना अकाउंट से, मतलब अपने ब्रांच से, बैंक ब्रांच से जा करके। अगर नहीं करवाइएगा तो फिर आपको इस योजना का लाभ मिलने में काफ़ी कठिनाइयाँ आएंगी। और एनएसपी के बारे में आपको मैंने बताया था कि जो छात्राएं करंट सेशन में होंगी उनको ही अप्लाई करने का मौका मिलेगा, जो लड़के करंट सेशन में होंगे उनको ही अप्लाई करने का मौका मिलेगा। ठीक है, पास कर गए, कहीं एडमिशन नहीं लिया, आप सोच रहे हैं एनएसपी मिल जाएगा, तो ऐसा नहीं है। उसमें आपको बोनाफाइड सर्टिफिकेट, जो कॉलेज में आप पढ़ रहे हैं उसका फ़ीस स्ट्रक्चर वगैरह भी अपलोड करना पड़ सकता है। तो एनएसपी एक अलग चीज़ है, ये स्कॉलरशिप एक अलग चीज़ है। अभी आपको अपना पोर्टल के ऊपर नाम कैसे चेक करना है, क्योंकि बहुत सारी छात्राएं बोली कि भैया बताया गया है कि जो अप, नाम है वो अपलोड कर दिया गया है और हम हम चेक नहीं कर पा रहे, तो कैसे करना है। तो आप जो है गूगल पे आकर ClickToday सर्च करिए।
तो जैसे ही आप जो है ClickToday सर्च करिएगा गूगल पे आकर के, तो ऐसा वेबसाइट जो है आपको सामने में लिंक दिखाई देगा, ये ओपन करिएगा। ओपन करने का जो यहाँ पे आकर के सर्च करिएगा medhasoft. जैसे आप medhasoft सर्च करिएगा और नीचे स्क्रॉल करके आइएगा तो 29 मार्च का आपको जो पोस्ट दिखाई देगा, इसे ओपन कर लेना है। और जैसे ओपन करिएगा आपको सारा जो है यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिंक दिखाई दे जाएगा कि आपका जो नेम जो चेक करना है वो कैसे करना है। तो इस लिंक के ऊपर जैसे ही क्लिक करिएगा, क्लिक करने का जो आप आगे बढ़िएगा, आगे बढ़ने का जो बोला जाएगा यूनिवर्सिटी का नाम सेलेक्ट करिए, जो भी आपका यूनिवर्सिटी होगा। ओपन यूनिवर्सिटी की छात्राओं को भी इस योजना का लाभ मिलता है, जैसे कि नालंदा खुला विश्वविद्यालय है, और भी जो ओपन यूनिवर्सिटीज़ है उनको भी जो है मिलता है। Patna university, Purnia university, Pataliputra university, इन सभी को जो है मिलता है। तो यहाँ पे यूनिवर्सिटी का लिस्ट आपको दिख जाएगा और जो भी यूनिवर्सिटी आपको सेलेक्ट करना है वो कर लीजिए, जिस यूनिवर्सिटी से आप पास आउट किए हैं। अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालिए, फाइनल ईयर मार्कशीट नंबर डालिए, सर्च करिए। अगर अवेलेबल दिख रहा है तो फिर वेल एंड गुड, किसी भी प्रकार की दिक्कतें नहीं है, आपका नाम ऐड हो चुका है। और नॉट अवेलेबल दिख रहा है तो आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि पोर्टल अभी ओपन नहीं है। ओपन होगा तभी जो है आप सभी का नाम जो है इसके ऊपर शो होना शुरू होगा, क्योंकि लगभग विश्वविद्यालय में जो है नाम ऐड कर किया जा चुका है पोर्टल के ऊपर, बस ओपन होने का वेट किया जा रहा है। ओपन होगा आपको ऑप्शन दिखने शुरू हो जाएंगे। और अगर अगर आपको जो है जल्द से जल्द ओपन कराना है पोर्टल, तो ये जो मेल आईडी दिख रहा है इसके ऊपर जो आप सभी मेल करिए और रिक्वेस्ट करिए पोर्टल को ओपन कराने के लिए, और मेल करके बोलिए कि हम इस समय पे पास हुए थे और अभी तक के जो है हमारा पोर्टल के ऊपर नाम ऐड नहीं हुआ है, पोर्टल को ओपन करने की कष्ट करें। तो शिक्षा विभाग इसके ऊपर मे भी ध्यान दे। मोर देन अगर 500 600 मेल्स जाते हैं तो कहीं ना कहीं इस योजना को लेकर के ध्यान दिया जाएगा, क्योंकि आगे भी जो है इसके बारे में जो है इन्फो पहुंचाया जाएगा। तो इसके ऊपर जो ध्यान देते हुए आप सभी का जो अमाउंट जो भी मिलेगा, ठीक है। अगर आपको स्टेटस वगैरह चेक करना है तो आप लोग जो है अपना यहाँ पे लॉगिन करके देख सकते हैं, या फिर चेक रजिस्ट्रेशन स्टेटस पे क्लिक करके जो है चेक कर सकते हैं कि आपके रजिस्ट्रेशन का स्टेटस क्या दिख रहा है। यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कर लीजिए, रजिस्ट्रेशन नंबर सेलेक्ट करिए और गेट स्टेटस पे क्लिक करिए, आपका सारा स्टेटस दिखाई देना शुरू हो जाएगा, ठीक है। अपना कॉलेज का लिस्ट देखना चाहते हैं तो लिस्ट ऑफ कॉलेज पे जाइए, यहाँ से आप अपने कॉलेज का लिस्ट देख सकते हैं। लिस्ट ऑफ कोर्स कि आप जिस कोर्स में एडमिशन लिए क्या वो मान्यता प्राप्त है कि नहीं, यहाँ पे जाइए, यूनिवर्सिटी का नाम सेलेक्ट करिए, उसका जो है कॉलेज नेम सेलेक्ट करिए, जो जिस भी कॉलेज में आप पढ़ रहे हैं, और सेशन में आप जो है अठारह से इक्कीस इक्कीस जो है सेलेक्ट करिएगा। कारण ये है कि उसके आगे की छात्राओं का नाम अभी ऐड नहीं हुआ है तो यहाँ पे आगे कुछ शो करेगा नहीं, इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ, ठीक है। फिर सर्च कर दीजिए, जैसे ही सर्च कर दीजिएगा नीचे कौन से कौन से कोर्स जो है मान्यता प्राप्त है ये आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में यही इन्फो आप सभी को देना था। बाकी ये नंबर वगैरह भी दिया हुआ है, हालांकि चालू होगा कि नहीं होगा इसका जो है हम जानकारी नहीं दे सकते। बाकी ये भी एक जो है आपका मेल है, जो कि मैंने आपको बोला मेल पे मेल कर देने के लिए। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेल का फॉर्मेट वगैरह जानना होगा तो नीचे कमेंट करके बता दीजिएगा। तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।